Hi friends, welcome back to my channel women's health talk. और यहाँ पर हम बात करते हैं वुमेन्स के हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक्स पर। तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो एक ऐसा टॉपिक है जिस पर अक्सर महिलाएँ बात नहीं करती हैं या डॉक्टर से भी कंसल्ट नहीं करती हैं। जैसे कि आपको पता है कि यहाँ पर हम वुमेन्स के हेल्थ के टॉपिक्स कवर करते हैं, तो इसके पहले मैंने घर पर वेजाइना को वॉश करने के वीडियो डाला है और वेजाइना में बदबू आती है तो उसके लिए भी एक वीडियो बनाया था, घरेलू उपचार दिए थे जिसमें। आज हम बात करेंगे कि वेजाइना में बदबू आने के क्या कारण हैं और अलग-अलग तरह की बदबू आती है और तो वो कौन से इन्फेक्शन को इंडिकेट करती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने के पहले बात कर लेते हैं आज के प्रोडक्ट ऑफ द डे के बारे में।
तो फ्रेंड्स, ये है आज का product of the day, Dabur Gulabari premium rose water daily glow. तो रोज़ वाटर को आप फेस पैक बनाएं या वैसे ही चेहरे पे लगाएं तो ये आपकी स्किन की पिंपल एक्ने की समस्या को कम कम करता है, स्पॉटिंग कम करता है। आप इसे सिंपली ग्लिसरीन में मिलाकर लगाएंगे तो आपके जो एजिंग की समस्या को कम करता है, स्किन को मॉइस्चराइज अच्छे से करता है। तो ये एक छोटा सा पैक है, ये पंद्रह रुपये में मिल जाता है और डाबर का गुलाब जल काफ़ी अच्छा है। तो गुलाब जल हमें वैसे भी यूज़ करना चाहिए, आपकी स्किन को हेल्दी रखने में काम करता है। ये तीस एम एल है और इसकी जो खुशबू है वो तो बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप इसको अपने घर पर ज़रूर से रखें और इसका यूज़ करें।
सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बैक्टीरियोवेजिनोसिस के, यानी कि बैक्टीरिया में होने वाला जो इन्फेक्शन है वो बैक्टीरियल, फंगल या फिर आ, और किसी तरह का हो सकता है और ट्रांसमिटेड डिसीज़ भी हो सकती है या सेक्सुअल। तो इन सभी में अलग-अलग कंडीशन होती है और अलग-अलग स्टेज में अलग-अलग तरह की स्मेल आती हैं, अलग-अलग सिम्टम्स होते हैं। जैसे कि आ, हम बात करें यदि आपके Vaginal पार्ट में वैसे तो नॉर्मली स्मेल आती है पर ये इतनी तेज़ नहीं होती है। ये हमारे जो वेजाइना होता है उसमें गुड बैक्टीरिया होते हैं जो हमारे इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करते हैं, साथ-साथ में ड्राईनेस से होने ड्राईनेस को नहीं हो इसलिए उसको गीला रखने में मदद करते हैं। तो इसमें एक हेल्दी स्मेल आती है, वो इतनी तेज़ नहीं होती है, ना ही उसमें चुभन होती है। पर ये स्मेल जब चेंज हो जाती है तब हमें इन्फेक्शन का पता चलता है और इस स्मेल के आधार पर हम जान सकते हैं कि आपको कौन सा इन्फेक्शन हुआ है। जैसे कि आपको मछली जैसी गंध आना, यानी कि ये मछली जैसी स्मेल आना you vaginal area में, तो ये अक्सर उन लोगों को होती है जो महिलाएं गर्भवती होती है, उनमें कुछ केमिकल चेंजेस होते हैं जिसके कारण से इस तरह की स्मेल आ सकती है। दूसरी तरह की स्मेल की बात करें तो वो होती है बियर जैसी स्मेल, मीठी शहद जैसी स्मेल, बिस्किट जैसी, कभी-कभी रोटी की तरह भी स्मेल आ सकती है। तो इस तरह का जो इन्फेक्शन होता है वो होता है मोस्टली ईस्ट के कारण होता है तो इसमें खुजली, जलन और ड्राइनेस की समस्या आपको देखने को मिलती है। ईस्ट यानी दही की तरह आपको इसका थिक होगा और दही की तरह दिखाई देता है। तो अगर आपने इससे पहले की वीडियो नहीं देखी है तो एक बार Vaginal इन्फेक्शन की आप वीडियो देखना। और एक और बात, Vaginal इन्फेक्शन यदि आप डॉक्टर को कहते हैं तो वो आपको Vaginal इन्फेक्शन के मेडिसिन देते हैं। आप कभी भी डॉक्टर को अगर दिखाने जाते हैं तो आपको Vaginal इन्फेक्शन नहीं बोलना है, आपको जो सिम्टम्स आ रहे हैं, जो स्मेल आ रही है वो बताना है, क्योंकि Vaginal इन्फेक्शन का ट्रीटमेंट अलग होता है और ये स्मेल और इन्फेक्ट जो अभी बैक्टीरियल है, फंगल है या ईस्ट के कारण है तो ये सब अलग होता है। तो इनको एग्जैक्ट जब आप उसको सिम्टम बताएंगे तब आपको उसकी मेडिसिन बिल्कुल प्रॉपर मिलेगी और वो आपको फ़ायदेमंद रहेगी। Vaginal इन्फेक्शन कई तरीके से हो सकते हैं, इसलिए Vaginal इन्फेक्शन एक अलग कंडीशन हो जाती है। नेक्स्ट जो होती है वो होती है कस्तूरी जैसी स्मेल, कस्तूरी जैसे खुशबूदार स्मेल होती है। तो ये जब आप वर्कआउट करते हैं या पसीना करते हैं या फिर आप सेक्सुअली एक्साइटेड होते हैं तब इस तरह की स्मेल आती है और ये पूरी तरीके से हेल्दी होती है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। नेक्स्ट जो आती है वो होती है मेटेलिक स्मेल। मेटेलिक स्मेल में आपको आ सकती है तेज़ अमोनिया की तरह की स्मेल, जो कई बार आपने पब्लिक टॉयलेट में देखा होगा तो काफ़ी तीखी गंध आती है जो एकदम से नाक में चुभ जाती है। तो ये होती है आपके हॉर्मोन्स में चेंजेस की वजह से भी और गंदगी के कारण भी। जो लोग ज़्यादा टाइम तक अपनी यूरिन को रोक कर रखते हैं या फिर उसको वॉश नहीं कर पाते हैं, सुबह से ऑफिस में बैठे रहते हैं, शाम को जाते हैं, तो इस तरह की अमोनिया वाली गंध उन लोगों को हो सकती है। तो ज़रूरी है कि आप थोड़े थोड़े टाइम बाद यूरिन पास करें और उस एरिया को वॉश करें। इनके अलावा यदि आपको खुजली हो रही है, जलन हो रही है, ड्राई ड्राइनेस की समस्या हो रही है, लाल हो रहा है, इचिंग हो रही है, इस तरह की कोई भी तरह की दिक्कत होती है तो आपको तुरंत तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए और उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना चाहिए। तो यदि आपको पानी की तरह डिस्चार्ज हो रहा है, बढ़ गया है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, दही की तरह हो रहा है तो ईस्ट का इन्फेक्शन होता है, खुजली जलन हो रही है तो आपको फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। इसके अलावा दानेदार रेड रैशेस आ रहे हैं तो यूटीआई इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो आप इन चीज़ों को डॉक्टर से कंसल्ट करें और उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लें। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब।